हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले देखिए कैलेंडुला का बहुत ही खूबसूरत फूल और इस पौधे को हमने सिर से ग्रो किया। आप देखिए इनमें फूल आ रहे हैं और ये देखिए हरी ताजी मटर जो खाने के लिए तैयार हो गई है। तो चलिए ज़्यादा बात न करते हुए काम को शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है कोलियस का पौधा जो बहुत ही खूबसूरत है और आपको बता दूँ कि इसे हम नर्सरी से लिए हैं और नर्सरी से लाए लगभग डेढ़ महीने हो चुके हैं और अभी तक मैं इस पौधे को नहीं लगाई थी, लेकिन फ्रेंड्स आज मैं इसे लगाऊँगी क्योंकि फ्रेंड्स रखे रखे काफ़ी समय हो गया और मैं इस पौधे को नहीं लगा पाई और आज मैं इन्हें लगा देती हूँ। तो फ्रेंड्स एक कटिंग से भी लग जाते हैं, सीड से भी ग्रो हो जाते हैं और नर्सरी में तो ये अनेकों कलर में मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये कलर मेरे पास नहीं था, केवल एक ही कलर में कोलियस मेरे यहाँ लगा हुआ है, तो मैंने सोचा कि चलिए इसे भी ले लेते हैं। तो अब मेरे गार्डन में दो कलर के कोलियस हो जाएँगे। और आपको बता दूँ कि ये पौधा हमें जो है बीस रुपये में मिला है। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ जो हमने कटिंग लगाई है कोलियस की। ये देखिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये कोलियस का पौधा कटिंग से तैयार हुआ है, तो इसे हम निकालेंगे। निकाल कर जो है, जो नर्सरी से हमने पौधा लिया है कोलियस का उसको और इसे दोनों को जो है एक ही गमले में लगाएँगे। तो फ्रेंड्स कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। अगर आपका मन कर रहा है कहीं भी ये पौधा दिखे तो कटिंग ले आइए और गमले में लगाएँ या फिर ज़मीन में बहुत ही आराम से लग जाएँगे। बस थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि मिट्टी हमारी फोरस होनी चाहिए कटिंग के लिए। तो फ्रेंड्स इसे हम जो है निकाल देते हैं और इस गमले में अंगूर का पौधा लगा हुआ है, ये भी बिल्कुल आराम से बढ़ेंगे। ये देखिए, तो इसे हमने निकाल दिया और ये देखिए इनकी जो जड़ें हैं कितनी आसानी से जो है बन चुकी हैं। देखिए तो फ्रेंड्स कटिंग से बहुत ही आराम से लग जाते हैं और ये मौसम बहुत ही अच्छा है कटिंग के लिए। अगर आप लगाना चाहते हैं तो कटिंग ला के लगाइए या फिर नर्सरी से भी ये मिल जाएँगे अनेकों कलर में। तो इसे भी हम जो है पॉली बैग से निकाल देते हैं। तो पानी इन्हें जो है बहुत ही कम देना होता है क्योंकि रेगुलर अगर हम पानी देंगे ना तो ये जो है इनकी टहनियाँ गल जाएँगी। और ये देखिए जो है फ्रेंड्स, हमने मिट्टी पहले से ही गमले में बनाकर रखी हुई है। तो इसमें जो है एक हिस्सा हमारे गमले की ही मिट्टी है, एक हिस्सा जो है वर्मी कंपोस्ट, एक हिस्सा जो है हमने लिया है रेत और एक मुट्ठी हमने मिलाया था इसमें जो है नीम खली, ताकि इनमें जो है फंगस ना लगे, क्योंकि फ्रेंड्स बहुत ही प्रॉब्लम हो जाती है मिट्टी में जब कीड़े लग जाते हैं तो। और नीम खली मिलाने से मिट्टी में कीड़े मकोड़े नहीं लगेंगे, हमारा पौधा अच्छा खासा बढ़ेगा। तो फ्रेंड्स इनकी मिट्टी को जो हमने थोड़ा सा निकाल दिया है और देखिए नीचे जो है इनकी जड़ पड़ी हुई है। तो बिल्कुल आराम से जो है छोटा सा गड्ढा बनाएँगे इस गमले में और ऐसे रख देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो है कोलियस के पौधे को गमले में बिल्कुल आराम से रख दिया और ये देखिए टूट गए हैं, तो इन्हें भी लगाने की कोशिश करेंगे। फिलहाल चलिए कटिंग से तैयार किया गया कोलियस लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स इन दोनों पौधों को जो है मैं आठ इंच के गमले में लगा रही हूँ और इस गमले में बहुत ही अच्छी तरह से होल बना हुआ है। कोई भी गमला हो फ्रेंड्स, होल का होना बहुत ही ज़रूरी है। और मैं आपको बता दूँ कि होल को जो है हमने नारियल के छिलके से ढक दिया है ताकि हमारी मिट्टी सुरक्षित पड़ी रहे और एक्स्ट्रा पानी छनकर बाहर निकल सके।
तो फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए गमले में होल नहीं है और हम अपने पौधे को लगा रहे हैं तो हमारा पौधा धीरे धीरे मर जाएगा। इसलिए फ्रेंड्स, गमले में अगर हम लगा रहे हैं तो होल को चेक कर लेना बहुत ही ज़रूरी है कि गमले में होल बना है कि नहीं बना है, और मिट्टी ज़्यादा से ज़्यादा फोरस होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, हमने देखिए कोलियस के पौधे को लगा दिया और अब मेरे गार्डन में दो कलर के कोलियस तैयार हो गए हैं और आगे भी मैं कोशिश करूँगी कि और भी कलर में कोलियस मैं नर्सरी से ले आऊँ या फिर कहीं भी दिखे कटिंग लाकर जो मैं ज़रूर लगाने की कोशिश करूँगी। तो फ्रेंड्स, अब जो है मैं इनमें थोड़ी सी मिट्टी भरूँगी क्योंकि अभी पूरी तरह से मैंने इनमें मिट्टी नहीं डाला है। देखिए ऊपर से हम मिट्टी डालेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से हम कोलियस का पौधा लगा सकते हैं, कटिंग से भी लग जाएगा और सीड से भी ग्रो हो जाएँगे और नर्सरी से भी ला के आप जो है लगा सकते हैं। देखिए, और रही खाद की बात तो फ्रेंड्स मैं पंद्रह या बीस दिन बाद जो है इनमें ऑर्गेनिक खाद दूँगी ताकि इनकी ग्रोथ अच्छी तरह से हो सके। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ कि इन्हें दो तीन घंटे की धूप मिलनी चाहिए और अगर डायरेक्ट सनलाइट में हम इन्हें रखते हैं तो इनकी ग्रोथ अच्छी नहीं होगी और इनकी पत्तियों के कलर बेकार हो जाएँगे। ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, लगाए हैं तो पानी दे देते हैं। वैसे आपको बता दूँ कि मिट्टी में अच्छी खासी नमी पड़ी हुई है, फिर भी लगाए हैं तो पानी दे देते हैं। और अब मैं तभी पानी दूँगी जब इनमें जो है हल्की फुल्की मिट्टी ड्राई दिखेगी तभी। ये देखिए जो है होल के सहारे पानी निकल गया। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।